हम तो चैलेंज करते हैं कि है भाजपा के जो लोगों और भाजपा के नेताओं में है हिम्मत है हिम्मत तो ये उन्नीस करोड़ लोगों में से नौ करोड़ लोगों को देना दे, उन्नीस में आधे कम से कम पचासी प्रतिशत दे के अगर है हिम्मत तो कर दें। जीतन राम मांझी जी का आप जानते हैं, उन, उनका तो कहीं कुछ अस्थाई तो रहा ही नहीं, उनका अपना कुछ है क्या? वो वो सब जगह घूमते फिरते हैं और उनके बोलने का कोई मतलब नहीं। उनका अब अब दिमागी, उनका अब जब बूढ़े हो गए, अब दिमागी रूप से उनका जो है ना वो संतुलन खराब हो गया, इसी वजह से वो अनाप शनाप बोलते हैं।
नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Live Cities. मेरा नाम अभिषेक है। BPSC के द्वारा शिक्षक भर्ती परीक्षा ली गई थी, जिसको लेकर बीजेपी चिराग पासवान और जीतन राम मांझी ने आरोप लगा दिया है कि सेटिंग गेटिंग का खेल हो रहा है, सेटिंग सिस्टम से खेल हो रहा है। क्या आप लोग तो नौकरी दे रहे हैं, पैसा लेकर, ऐसा आरोप लगा रहे हैं?
अब देखिए, ये लोग जुमलेबाज लोग हैं। जो भाजपा की सरकार है वो जुमलेबाजी की सरकार है, उसमें जितने लोग शामिल हैं सब जुमलेबाज लोग हैं, जिन्होंने अभी तक के नौ, साढ़े नौ साल में, साढ़े नौ साल में लगभग उन्नीस लाख, उन्नीस करोड़ लोगों को रोज़गार मिल जानी चाहिए, चूँकि उनका घोषणा था कि प्रत्येक वर्ष दो करोड़ युवाओं को रोज़गार देंगे। और हमारे आदरणीय नेताजी ने तो जो वादा किया वो तो अभी देख लीजिए कि देश में पहला राज्य है बिहार जो इतनी बड़ी पैमाने पर एक साथ बहाली की जा रही, तो यही उन लोगों को बर्दाश्त नहीं हो रहा है। हम तो चैलेंज करते हैं कि है भाजपा के जो लोगों और भाजपा के नेताओं में है हिम्मत, तो ये हम चैलेंज करते हैं कि अभी दें छः महीना समय, हम तो हम लोग तो साठ दिन में परीक्षा और सारा चीज़ पूरा करके रोजगार देने वाले ये नौकरी और नियुक्ति पत्र बांटने का काम चल रहा है। है हिम्मत, अभी तो छः महीना समय है चुनाव में, है हिम्मत तो ये उन्नीस करोड़ लोगों में से नौ करोड़ लोगों को देना दे, उन्नीस में आधे कम से कम पचासी प्रतिशत दे के अगर है हिम्मत तो कर दें। ये चैलेंज है, खुला चैलेंज दे रहे हैं। ये लोग जुमलेबाज लोग हैं, जनता को गुमराह करने वाले लोग हैं। और इस बार बिहार ही नहीं पूरे देश की जनता इनके असलियत को समझ गई है और 2024 के आगामी जो लोकसभा का चुनाव है, धूल चटा करके इनको अपने सही जगह पर बिठा देगा।
एक बड़ा आरोप जीतन राम मांझी ने लगाया है। उन्होंने लालू यादव तक की बात कह दी है, लैंड फॉर जॉब जैसे स्कीम हुआ था, वैसे ही बिहार में तेजस्वी की सरकार पैसे देकर नौकरी दे रही है।
अब जीतन राम मांझी जी का आप जानते हैं, उन, उनका तो कहीं कुछ अस्थाई तो रहा ही नहीं। जिन्होंने उनको बनाने का काम किया, उनका अपना कुछ है क्या? वो वो सब जगह घूमते फिरते हैं और उनके बोलने का कोई मतलब नहीं। उनका अब अब दिमागी, उनका अब जब बूढ़े हो गए, अब दिमागी रूप से उनका जो है ना वो संतुलन खराब हो गया, इसी वजह से वो अनाप शनाप बोलते हैं।
जैसे कि रोजगार मिल रहा है बिहार में।
अब, अब तो देख लीजिए, पूरे बिहार पूरे देश का नज़ीर है, नज़ीर पेश कर। और हमारे आदरणीय नेता और उप मुख्यमंत्री, माननीय उप मुख्यमंत्री श्री तेजस्वी प्रसाद यादव जी ने जो कहा वो किया, वो जो कहते हैं वो करते हैं। ये आपके सामने है, चाहे वो टोला सेवक का मामला हो या फिर वो तालमी मरकज़ का मामला हो माने हर विभाग में देख लीजिए, चाहे आशा का मामला हो, आशा स्वास्थ्य विभाग में भी और स्वास्थ्य विभाग में भी बड़े पैमाने पर बहाली होनी चाहे एक एक चीज़ एक एक विभाग की समीक्षा।
विभाग में रोजगार देंगे दस लाख लोगों को।
बिल्कुल एक एक दस हमारे आदरणीय जो मुख्यमंत्री जी हैं उन्होंने घोषणा किया ऐतिहासिक गांधी मैदान से कि दस लाख जो नौकरी का है वो वादा वो तो देंगे ही देंगे, दस लाख लोगों को रोजगार भी देंगे, मतलब बीस लाख लोगों को देंगे। ये इन लोगों को बर्दाश्त नहीं हो रहा और ये लोग अब देख रहे हैं, इन लोगों का ज़मीन पैर के नीचे से भाजपा वाले लोगों का ज़मीन खिसक गया है, ये कहीं नहीं दिखने वाले हैं। 2024 में देख लीजिएगा। और अभी आगामी जो चुनाव भी हो रहा है पांच राज्य का, उसमें भी देखिएगा उनका क्या दुर्दशा होता है।
तो आपने सुना कि क्या कुछ कहा है आरजेडी के विधायक निरंजन यादव, इन्होंने साफ साफ कहा कि जो है ये लोग फालतू की बातें करते हैं, जुमलेबाज लोग हैं, इन्हें तो नौकरी देना नहीं है, नौकरी छीनने वाले लोग हैं ये लोग। और खुला चैलेंज दिया है बीजेपी और जितने भी उनके सहयोगी दल को खुला चैलेंज दिया है कि हिम्मत है तो 9 करोड़ लोगों को रोजगार दे दो, दे के दिखा दे। 19 करोड़ का दावा किया गया था, 9 करोड़ को ही रोजगार दे दो। तो जीतन राम मांझी को लेकर इन्होंने साफ साफ कहा, जिस तरीके से जीतन राम मांझी ने बड़ा सवाल उठा दिया कि पैसे लेकर नौकरी दी गई है, इसको लेकर इन्होंने साफ साफ कहा कि उनका मानसिक संतुलन बिगड़ गया है और फालतू की अनाप शनाप बातें कर रहे हैं वो। तो बने रहिए Live Cities के साथ।